भायत की प्रिसिद संकालिन मूर्तिकार लतिका कट्ट जीग, पथर की नका, शीधातों की धलाई और कांसी मूर्ति कलामें पूरी तरह से माहिक कलाकर हैं। लतिका जी अधिक चर्चा में तब आई जब उन्होंने अपने एक कासि मूर्थी मकर संक्रान्ती एक दश्वाव में घाड वाया नसी के लिए बीजिंग आर्ट बिनाले फोसकाल जीता था। इनका जन्म हो रहा था 12 मार्च 1948 गाजियाबाद उत्तरप्रदेश में। इनके प्यारमिक शिक्षा हुई दून स्कूल देहरादून से 1958 से 1965 के मद्धिये। उसके बाद ये बनारस के हिंदू विश्विद्याले गईम B.H.U. जिसे बोला जाता है। वहाँ से इन्होंने नरित कला विभाग से B.H.A. डिग्री हासिल की। और ये B.H.A. डिग्री में इन्होंने सोन पतक जीता। जो भी किसी अवद्यार्ती के लिए ऐसा पहला अवसर था कि उसे B.H.A. डिग्री में सोन पतक मिला हो। ये 1966-67 की बात है। उसके बाद MS विश्विविध्याले बरोद्रा से कला विशयमेन उन्होंने प्रथम श्रेणी में एमें किया 1975-78 के मध्या। 1975-78 के मध्योंने संस्कृति की चातुरति मिली राष्ट्री संस्कृति चातुरति स्कॉलर्शिप। 1981 में British Council की स्कॉलर्शिप के लिए जिसके तहट वो 91 में Slade School of London गई वहाँ पर उन्हों काम सीखा। University of Grand Commission नेदिली का केरियर आवर्ड ये एक फेलोशिप ही होती है। उन्हें मिला 1988-91 के मध्यों। उसके बाद बनारस हिंदू विश्वे द्याले वारनसी में भी उन्हों ने शिक्षण कार किया 1980-1985 के मध्य। लटिका कट जी भारत के प्रसीद मूर्ति शिल्पी बलवीर सींग कट की अरधांगिनी है। मतलब हस्वेंड और वाइफ दोनों ही भारत के प्रसीद मूर्ति शिल्पी हैं। उन्होंने 1971 में बलवीर सींग कट के साथ इंग्लेंड और अन्य यूरूपी देशों की यात्रा की। लठीका कटी जी जो हैं भारत की सहासिक और दृलव महिला मूर्तिकारों में से एक हैं। और उनकी प्रतिवा को इंद्रा गांदी जी ने कला प्रदशनी के दोराम देखा था और उन्हें मूर्ती कला को एक पेशे की रूप में चुनने के लिए प्रोज साहित भी किया था लतिका कटी जी बताती हैं एक इंटर्वी में बताया कि दरसल लोग इस तरी का मूर्ती शिल्पी होना हजम नहीं कर पाते मुझे हमेशा महनत का और मुश्किल काम करना पसंद रहा और ऐसे ही लोग भी पसंद रहे जो मुश्किल काम करने के आनन्द महसूस करते हैं आप खुद देखिए कि जब भी हम मूर्ती शिल्पियों का नाम देखते हैं, तो उसमें महला मूर्ती शिल्पियों का नाम बहुत ही कम आता है, बहुत रेयर होता है, अधिकतर यह जो शेत्र है, इसमें पुरुष पधान रहा है यह, तो जब कोई महला मूर्ती शिल्पियों किये तो लोग आसनी से नहीं समझ पाते कि वह कितनी गुनी हो सकती है उसके मूर्तिशिल्प कितने सुन्दर हो सकते हैं लतिगा कट्ट जी किने जो प्रश्णियां की उनकी पहली प्रश्णी हुई 1975 में जहांगीर आर्ट गेलरी मुंबई में उसके बाद ब्रिटिश पैंट्स डिकोर सर्विस कोलकाता में 1976 में मेक्स मुलर भावन कोलकाता में 1978 में कला मेला लान नईदिल्ली में 1978 केमोल्ड आर्ट गेलरी लंदन में 1980 में बॉल बॉम लिटर्स आर्ट गेलरी पश्चमी जर्मनी में 1984 में और इसके साथ साथ सिम्रोजा आर्ट गेलरी मुंबई में 1988 और ABC आर्ट गेलरी वाना रसी 1995 यह सारी उनकी एकल प्रश्णिया थी जो मैंने आपको बताई हैं अभी यह यह सारी उनकी एकल प्रश्णिया है और पहली जो एकल प्रश्णिय हुई थी वह जहांगी राट गेलरी मुंबई में हुई थी 1975 में 1975 में उसके अलावा उनके हम कुछ कला समारों में भागेदारी को देखते हैं ललित कला कादमी नई दिल्ली के रज़त जनती शो में उन्होंने भागेदारी की 1990 में राष्ट्री आदुनिकला संग्रहल नई दिल्ली में और इंडिया वीमें शो किया 1987 में All India Fine Arts and Crafts Society नई दिल्ली 89-90 और National Award Winning Artist शो किया उन्होंने दिल्ली में 1990 में Brand Show of Male Nude Heart Art Heritage नई दिल्ली में हुआ 1990 में All India Sculpture Festival धुमी मलाट गैल्री में हुआ नई दिल्ली में 1989 में, 1990 में और 1991 में इसके साथ ही Harmony Realize Group नेरु सेंटर में शुनक्रा शो हुआ Mumbai 1996 में, Paris बिनाले में उन्होंने भाग लिया, 1980 में और इसके साथ साथ Festival of India Royal Academy of London 1981 Shoes Geldy Amsterdam 1992 Antara Street रणाले जो नई दिल्ली में हुआ 1994 इन्होंने मुखिरूप से भागदारी की अब उनके कुछ मूर्ती शिल्पोग पर नज़र डालते हैं उनके काफी मूर्ती शिल्पोग बहुत पसिद रहे और देश के बाहर भी स्थापित हुए हैं उन्होंने पंडित नहरू की आदमकद प्रतीमा बनाई जो बनी ब्रॉंज जवार भवन नई दिल्ली में यह दूसरी जो बनाई उन्होंने यह जवार नहरू की आदमकद नहीं यह पोट्रेट साइज थी आदमकद नहीं यह पोट्रेट साइज प्रतीमा बनाई उन्होंने इंडिया पहले से वहां पर लंदन में वहां पर स्थापित है इसका मैं आपको चत्र भी दिखाऊंगी इंद्रा गांदी की प्रतीमा बनाई उन्होंने जो हिद्राबाद में है इस समय राजीव गांदी की प्रतीमा बनाई उन्होंने बेंद्रेजी का पोट्रेट बनाया जुराष्ट्रे आधुनिक पला संग्राल है नई दिल्ली में है ग्रोथ स्टोन वेर उन्हें बनाया एक बनाया वाइल्ड फ्लावर 2005 का शेड्यूल इसके अलावा उनके जो अन्यमूर्थ शिल्प है एक बनाया उन्हें मनी करनी का घाट थाली 2005 में एक अन्हें बनाया museum piece Museum piece बनाया 125 में इस्में उन्हें उन्हें यूस किया पाऊषान डॉ로 माइट और संगमर्मर Deteryation बनाया 1988 में यह बनाया इन्हें लखड़ी से Roots बनाया कासे से 2005 में Stop the Bloody War यह बनाया 2004 में Paper Messi और Paper Messi इसस बास यूस किया है इसमें उन्हें उन्हों लेंड्सकेप बनाया है 2006 में कासे से डिफर और स्टेशन बनाया उन्होंने 2005 में कासे में Steps of Success leading to what यह बनाया उन्होंने और यही समय राष्ट्रिय आधुनिक कला संग रहाले नई दिल्ली में संग रहित उन्होंने जे राम पटेल इटिंग पेन बनाया जो NGA में नई दिल्ली में है Evolution बनाया और यह भी NGA में नई दिल्ली में संग रही थे Lenscape फील्ड बनाया 97 में Bronze में यह भी NGA में New Delhi में है Trees बनाया 2012 में कासे में Egoni बनाया 85 में Fiber Glass में यह भी NGA में New Delhi में है बनाया और इसके बारे में बताती हैं कि उनको राम किंकरवेज जी का चेहरा पोर्टेल बनाने के लिए बहुत पसंद था और उन्होंने शर्बरी राचौदी जी से कहा भी कि मुझे उनका पोर्टेल बनाना है तो उन्होंने कहा कि वे तयार नहीं होंगे मेरी जिद पर मैं उनके पास ले गए और मैंने उन से कहा कि मो पोटर बनाना चाहती हूँ तब उनों ने कहा कि यह दुबली पत्री लिड़की क्या काम करेगी, क्या पोटर बनाएगी मैंने कहा कि आप मेरा दुबला पत्री अपन देख रहे हैं मैंने काम शुरू किया और फिर उनका पोर्टेट बनाया इसके लावा उन्होंने बनाया अर्थी 1992 में आधुनिक कला संग्रहले नेदिल्ली में संग्रही थे अब उनकी कुछ पुरुसकार और सम्मान उपर नजर डालते हैं उन्हें मिला गुजरात राजी लरितकला सम्मान 73 में और इंडिया फाइन आर्ट्स एंड क्राफ्ट सुसाइटी आईफेक्स का पुरुसकार 74 में 75 में और 76 में लिटकला अकार्मी कॉलकता का पुरुसकार मिला 74 में बड़ोदा की पांच प्रतिष्टित महिलाओं में से एक की रूप में सम्मानित हुई 1975 में आर्टिस मुंबई में अंतराष्टी महिला शोव में पुरुसकरत हुई 75 में MP काउंसिल आफ आर्टिस पुरुसकार मिला हिद्राबाद से 76 में और ललित कराका भी नई दिल्ली का राष्ट्री पुरुसकार मिला हुए 1980 में तो यह थे कुछ पुरुसकार और सम्मान और लतिका कट् अंप्रिश्टा स्थापित करना बहुत महनत का काम है और लतिका जी ने इसको बख्षू भी किया है अब आईए उनकी कुछ मुर्ति शिल्पों पर नज़र डालते हैं अ कि यह लतिका कर्टी जी मुर्ति शिल्प बनाते हुए पत्थर पे काम कर नहीं है एक यह अनुन का म कि एक अलग शिल्प होंगा यह कि एक अन्य शिल्प और यह अर्थी टाडल से नोने मुर्ति शिल्प उनाया था यह हो है तो यह था कला परिचय भारत की प्रसिद्ध मुर्तिकार लतिका कटी शिल्प